प्लीज सब्सक्राइब और नोटिफाइड वेनेवर वीडियो तो इंडोनेशिया में चल रहे एशन गेम्स में भारत की जीत का सिलसला जारी है आज शूटर शारदूल विहान ने मेंस के डबल ट्रैप इवेंट में सिल्वर मेडल पर निशाना साधा 15 साल के हैं शारदूल जीता टैनिस से भी भारत की जोली में एक मेडल आया वुमन सिंगल्स में अंकिता रहना ने एक ब्राउन्ज मेडल अपने नाम किया हलाकि जहां सबसे जादा उमीद थी कबड़ी वहां आज भारत को सबसे बड़ा जटका लगा साथ बार की चैंपियन यानी 28 साल से जिस खेल में भारत चैंपियन है भारत की पुलुश टीम उसमें समीफानल में ही हार गई और समीफानल में ही उसका सफर खत्म हो गया भारत को कांस पदक से संतोष करना पड़ा कबर्डी में ये पहला मौका है जब भारत एशियाड में गोल्ड की रेस से बाहर हुआ है समीफानल में भारत को इरान से हारना पड़ा हलانکہ بھارت के पास इरान से बद्ला लेने का एक मौका है और वो मौका है महिला कबर्डी टीम के जरी जी हां महिला कबर्डी टीम ने फाइनल में जगह बना ली है और कल उसका मुकाबला इरान की टीम के साथ ही होना है तो आएक नज़ड अभी तक की मेडल टैली पर डा लेते हैं कि अभी तक भारतं ने कितने मेडल जीते हैं कुल 18 पदक भारत की जो لी में अभी तक आ चुके हैं अगर हम देखें और दस tilted नमबर पर भारत अभी तक मेडल टैली में आता है 55 गोल्ड के साथ चीर मेडल टैली में टॉप पर बना हुआ है उसके नीचे जापान है जापान 25 गोल्ड के साथ नमबर दो पर काबिज है तीसरे नमबर पर साउथ कोरिया है साउथ कोरिया 15 गोल्ड जीत कर मेडल टैली में नमबर 3 की पोजिशन पर बना हुआ है और जैसा कि मैं आपको बता रहा था मेडल टैली में भारत चार गोल्ड, चार सिल्वर और दस ब्रॉंज जीत कर दसवी पोजीशन पर पहुँच गया है तो इस याइशियाड में भारत के मौझूदा प्रोडर्शन पर बात कर निकले मेरे साथ दो बहुती खास महमान है मेरे साथ हैं इस वक्त स्पोर्ट्स एनलिस्ट आयास मेवन और वरिष्ट स्पोर्ट्स जर्णलिस्ट वरिष्ट खेल पत्रकार मलय नीरव आप दोनों का स्वागत है और मलय जी तो सबसे पहले मैं आप से लूँगा पांचवा दिन सबसे पहले आज के दिन के प्रदर्शन पर भारते खिलालियों के प्रदर्शन पर बात कर लेते हैं तीन पदक सर अभी तक आए हैं एक टैनिस में अंकित रहना लेकर आई हैं ब्रॉंज 15 साल के शूटर शादूल विहान सिल्वर लेकर आए हैं और जो तीसरा पदक जहां गोल्ड की उमीद थी ब्रॉंज आया है भारते कबड़ी टीम का तो अभी तक के आज के खेल पर क्या जगह मिलेगी मगर दाद देनी होगी 15 अवर्ष की उम्र में जो शादूल विहान ने किया है आज आपको याद हो का डबल ट्रैप नहीं एथिंस में ओलम्पिक्स में 2004 में राजेवर्धन सिंग्राट हॉड ने जब सिल्वर प्राप किया था तो इंडिविजूल इविंट में वो पहला सिल्वर मेडल था डबल ट्रैप में और अब एक बार शादूल विहान ने जो करके दिखाया है यह उम्र जब खिलोनों से खेलने की होती है उस समय अगर आप मिट्टी की चुडिया को उड़ा रहे हो शूटिंग से तो यह बहुत बड़ी बात है और यह मेरे यह बताया है कि शूटिंग में भारत के लिए आने वाले दिन बहुत अच्छे हैं लेकिन कबड़ी में बहुत निराशा हुई है क्योंकि भारते टीम इरान के हातों दिस्टार हारी और कांसम फद्दक से चंतोस करना पूरा यही सवाल लेकि आयाज मेमन के पास जाओंगा आपने 16 साल के सौराप का जिक्र किया आपने 15 साल के शार्दूल का किया 19 साल के लक्ष भी है उन पर हम बात करेंगे लेकिन कबड़ी का जो आप जिक्र कर रहे हैं आयाज 28 साल 7 बार की चैंपियन टीम और वो समी फाइनल में हार गई इरान के हाथों 18 27 से क्या वाकई कबड़ी में जो स्टांडर्ड खुद भारते टीम ने सेट किया था उसके मताबिक वो नहीं खेले और दूसी तरफ महिला कबड़ी टीम की बात करें तो उन्होंने फाइनल में जगा बनाई है उनके पास एक मौका है इरान को हरा क अगर इस हार का बदला लेने का क्या कहेंगा लाहर है कि जो उमीद ही उससे बहुत नीचे परफॉमंस रहा है इंडियन में कबड़ी टीम को क्योंकि तब क्या आशाएं थी और मेरे खाल टीम में खुद ने सोचा होगा टीम के प्लेयर ने कि हम यहां पर स्वर्ण पड़क और पोडियम पे आने के बाद फिर गोल्ड मेडल टीते और यहां पर ऐसे लग रहा है मुझे के इरान ने यह साबिद किया है कि वो कबड़ी में जहां कर का सवाल है वो कितना कितना उनका प्रोग्रेस हुआ है कि ना पूले विमिन्स फाइनल में भी वो उनका प्रदेश क मिला है तो कहीं न कहीं सवाल तो उठेंगे इस तरह से अब अभी तक का जो प्रदेशन रहा है क्या यह माने कि वो कमजोर टीमों के खिलाफ था इसलिए बहुत अच्छा प्रदेशन हमें देखने को मिला पुछला रिकार्ट खुद का तोड़ा भारते टीम ने अब क्यों में सामने आनी है तो इस जीत के मोमेंटम को तो बरकरार रखना चाहिए भारती टीम को लेकिन ओवर कॉंफिडेंस की शिकार ना हो जाए क्या लगता है आपको कितनी तयारी दिखती है और क्या उन मुकाबलों में आप देख पाते हैं देखें आपने बहुत माकूल सवाल क्योंकि अगर हॉंग कांग को आपने 26 सोने से मात दे दी या आपने और किसी ऐसे वैसे टीम को मात दे दी तो इससे बहुत बड़ी बात नहीं होती है मगर देखें यह जो बात हमें जो इसमें पॉजितिव दिखाई दे रहा है हमें जो इसमें आशा की एक करन दिखाई द और हमारे सामने कोई और अच्छी टीम आए तो हम उसके सामने ऐसा खेलें इसलिए कॉई बात ही नहीं है इसलिए इसमें यह नहीं है कि हम यह मान के ओवर कॉंफिडेंस हो जाया या आत्मश्वास के शिकार हो जाए बारत के टीम ऐसा मुझे नहीं लगता क्योंकि यह जो टीम इस तरह से पुरी दमखम के साथ खेल रही है आपने देखा कि इस मैच में चार खिलाडियों ने हैट्रिक बारी इससे पहले वाले में तीन खिलाडियों ने हैट्रिक की तो यह इस तरह से आसानी से हार मानने या जीत को भी आसानी से ले लेने वाले नही है कि जब हमने इंडोनेशिया को 17 सुनिय से पीटा और एक नया रिकॉर्ड एशिया इंगेम का काइम किया और उसके बाद पुराना रिकॉर्ड तूटा जब हॉंक को 26 सुनिय से मारा पचाड़ा तो इसमें ठोटी ठोटी ठीम हैं हलकी तीम हैं इसकोशक नहीं और दक्षिन कोरिया और जापान भी है लेकिन भारती एक टीम में एक नई सांस आ गई है जो दिखाई दे रही है एक नई उमंग है और नया confidence है ये over confidence नहीं हो सकता मगर हाँ ये बात सही है और अब देखते हैं कि आगे के मैचेस में ऐसा ही production क्या देखने को मिलेगा मिलेगा तो वाकई भारत की टीम एशियाई खेलो में एक और इतिहास लिखेगी defending champion तो men's team ही लेकिन मैं आयाज मेमन आप से एक सवाल देना च निराश किया भारतिया प्रशंसकों को आखिर ऐसा क्या हो रहा है DP का कुमारी के साथ आपको लगता है और क्या लगता है आपको कि युमीदों के मताबिक production नहीं रहा है निराशा हाथ लगी वहां से देखें, बिल्कुल प्रदाशन नहीं रहा है, उमीदों के हिसाब से, क्योंकि उमीद थी कि मैडल मिलेगा, वो हुआ नहीं है, ये आप कह सकते हैं, क्योंकि टीपिका जब वहां गई तो डेंगे उनको हो गया था और पूरी तरह से रिकावर नहीं की थी, ये एक पहलो है, दो हजार बादा ओलिम्पिक से, जब वहां पर भी गई थी, तो उमीद रही थी कि बहुत अच्छा परफॉर्म करीगी, वैसा हुआ नहीं, और लगाता है, अगर आप देखें, तो मेजर कॉम्पिटिशन में, उनका यानि के एश्यार हो, या ओलिम्पिक ऐसे जिव टॉर सामने हैं, वो ये बताता है कि बड़े स्टेज पे डिपिका ने काफी नराज किया है, ठीक है, मैं एक आखरी कुश्चन मला जी आप से लूँगा, और आपके इसाब से आगे किन खेलों पे आपकी उमीदें टिकी हुई है, और जादा, और कहां पे भारत को स्वर्ण प्र सब्सक्राइब हैं, उनसे भी उमीद है, लेकिन जैवलीन में तो सर्टिनली बहुत अच्छी उमीद है, रही बात बाकी खेलों की, तो जो हमारे परंपरागत खेल हैं, उनमें अगर आप उन पर नज़र डालें, तो बॉक्सिंग, शूटिंग और रेसलिंग, ये तीन ऐस खेलें जिसमें भारत ने अभी हाल फिलाल बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, और अब देखना ये है कि इस प्रितार से आगे प्रदर्शन रहता है, बॉक्सिंग में भारत कैसा करता है, और रेसलिंग में भी बुरा प्रदर्शन नहीं रहे लेकिन और बेहतर हो सकता बाड में आज एक ठका लग सकता था बाल बाल बची है पीवी संधु बाल-बची है तो विए उमेद है और टेनिस में भी पदक आए हैं अलाकि वोग्णी स्वर्ण या रजस्च नहीं आया और पदक तो आए है और टेनिस में भी कुछ पदक और आएंगे अभी ये उमीद ह रोहन बोपन्ना और डिविच शरज की जोड़ी ने शायद एक सिल्वर मेडल एशॉर्ड कर लिया ऐसा कुछ है अगर आपके पर जादा जानकारी हो पहरे दर्शन को बिल्कुल वो सिल्वर मेडल एशॉर्ड है उनका जो मुकाबला है फाइनल वो अभी जारी है वो अभी ज जो पहला सेट है उसमें शायद वो पिछड़ रहे हैं जैसा कि मुझे अभी तक पता है आप देखना है आगे कैसा रबचा है और अगर अच्छा करेंगे तो फिर तीन सेट में जाएगे ने तो दो सेट में फैसला हो जाएगा ठीक है बहुत शुक्रिया मली जी आपका yeah आज आपका ही बहुत शुक्रिया अमारे साथ जूड्ने के लिए तो मिला जुला दिन रहा आज 5 वादी नेशन गेंज masa का भारत के लिहाज से लेकिन आगे बहुत सारे गेंज हैं जहाँ पर भारत को उमीद है कि भारते कि ल नज़र टेकी हुई हैं वो है महिला कबर्डी टीम का कि वो पुरुष कबर्डी टीम का बदला इरान से जरूर लेंगी चले एक और बड़ी खबर जो आज कल काफी सुर्खियों में हैं वोटसेप ने एक बार फिर से दोराया है कि वो फेक न्यूस पकड़ने के लिए यूजर प्राविसी से समझोता नहीं करेगा इधर सरकार कह रही है कि वोटसेप को फेक न्यूस का सोर्स बताना होगा दबाव बनाने के लिए सरकार अगले महीने से फेक न्यूस और अफवाहों की जमेदारी फेसबुक वोटसेप जैसी सोशल मीडिया कंपनियों पर डाल सकती है पूरी खबर के लिए बात करते हैं सन्मालाता असीमनचंदा से असीम फेक न्यूस पर सरकार और वाटसेप के बिच क्या खिचतान चल रही है दिएकि सरकार चाहती है कि जो WhatsApp है वो फेक निउस का सोर्स बताए उसको ओरिजनेशन बताए कि ओरिजनेशन जो है वो कहां से हुआ तो लगत वो किया जा सकता है और इसको करने के लिए बिल्कुल तयार नहीं हो अपनी प्राइवेसी की सेटिंग है उसमें किसी की भी तरह की डील जो है और नहीं देगा तो उसने साफ साफ बयान जो जारी कर दिया है उसने कहा कि इसका इसका इस्तेमाल जो है डॉक्टर करते हैं बेंकर करते हैं फैमली वाले करते हैं तो अगर हमें इसके इंफोर्मेशन अगर किसी को सेब को और इसका औरिजिनेशन का सुपेक निउस का सोर्स जो है बताना होगा तो दोनों को ले करके इस चीज के उपर अभी ठन गई है असी में एक और खबर आपने दिये उसके बारे में बताईए अगले महिने से सरकार आईटी एक्ट में कुछ बदलाव करने जा रही है क्या है वो बदलाव और क्या इसका मकसद भी फेक निउस से जुड़ा हुआ है जी सही का आपने इसका मकसद भी फेक न्यूस से जुड़ा है सरकार आइटी एक्ट की दारा 79 के अंदर बदलाव जो हो कर सकती है इसके तैट जो भी करनी होगी शिकायत मिलने पर उसको पर तुरंत जो एक्शन लेना होगा और को जो इसको नोटिफाइब करने के तैकि जो सब्सक्राइब करने लोगों का सफर बेहत सुहाना होने वाला है अब आपको फाइव स्टार होडल जैसी केटरिंग सर्विस देने की योजना पर काम कर रहा है इसके लिए प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के तैट आयार सी टीसी पंद्रह सो स्टाफ को यानि पंद्रह सो आयार सी टीसी के करमचारियों को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग दे रहा है इस खबर पर जादर डेटेल दे रहे हमारे सनुमादाता अलोग प वास्ता पड़ता है और ऐसे में अगर ये करमचारी वेल ट्रेंड होंगे अच्छी तरह से फूड और विवरेजेज को सर्व कर पाएंगे तो ये आपके लिए भी अच्छा अनुवा होगा और साथी साथ उनके लिए भी काफी अच्छा होगा इसी को इसी के मद्दे नज हो रही है और इस ट्रेंडिंग को देने वाले जो लोग हैं काफी एक्सपरियंस्ट काफी अनुभवी लोग हैं जैसे कि आयलन एफस और माईशा इंस्टूट जैसे जो ट्रेंडिंग पार्टनर हैं को प्रधानमंत्री को कोशल विकास योजना के दाद ये तमाम लोग इन ये कोशिश की जा रही है और इसमें IRCTC के साथ जो NSDCA, National Skill Development Corporation ने एक मेमोरेंडम साइन किया है और इसी के तहत इस तमाम ट्रेंग मोड्यूल को चलाया जा रहा है जिसमें IRCTC के करीब 1500 कर्मचारियों की ट्रेंग हो रही है उदर AMFI के Mutual Fund के सालाना समिट में HDFC के चेर्मेन दीपक पारेख ने कहा कि Mutual Fund में लोगों का भरोसा तेजी से बढ़ा है आगे चलकर इसमें ग्रोथ बढ़ती रहेगी और अगले 5 सालों में निवेश डबल हो जाएगा हाला कि Mutual Fund के cost structure में सुधार करने की जरूरत है The first trend is doubling of AUM in the next five years The average assets as you know under management today is a 24 lakh crores and most asset managers forecast that the AUM in the next five years will be doubled The challenge is how is it possible to get more with less which is getting more business with lower costs With a growing share of retail investors, the regulator is right in prodding asset management companies to rationalize their cost structures अगले दो हफ्तों में Paytm का Mutual Fund Platform शुरू हो जाएगा आज AMFI के Mutual Fund की सालाना समिट में Paytm के फाउंडर विजय शेकर ने हमसे exclusive बातचीत में कहा कि Mutual Fund Platform की तयारी लगबग पूरी हो चुकी है आपका प्लाटफॉर्म कब से लाइव हो रहा है कितना काम बढ़ चुका है कितने Fund Houses रोपिन हो चुके है मोरल है सारे Fund Houses आचुके हैं बाद के 4-5 मतलब मैं कहुंगा कि 92% Asset Under Management तो इंडस्री का अपने पास है लेकिन आब हम चाते हैं कि 92% Fund Houses का काउंट आजाए क्योंकि AUM is equally distributed नहीं है तो उस कारण से अपना अभी ट्राइल में चल रहा है अगले दो हफते में स्राट करते हैं और कितने हैं आपके पास प्री रेजिस्टर्ट साड़े साथ लाग थे लास्टाइम आई नियू और वो गया होगा आट लाग पी हो गया होगा तो फ्राट मी बढ़ता इस साल हमें अगर हम किसी चीज़ फोकस करना चाहते हैं तो वीचल फंट पे बहुत अच्छा करना चाहिए क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर हम बहुत अच्छा करें तभी हमें एक राइट टिकेट मिलती है किसी अगली चीज़ को अच्छा करने की हमने पिछले साल में कुछ कॉमर्स लेट चीज़ें करें टिकेट करें इवेंट मुवीज ट्रेवल इस साल हम लोग फैनेशल सर्विसेज कर रहे हैं उधराज केंडरे मंतरी अरुन जेटली ने वित मंतरी और कॉर्पोरेट अफेर्स मंतराले का कामकाज फिर से संभाल लिया किड्नी ट्रांस्प्लांट की वज़ा से वो छुटी पर चल रहे थे सजली के बाद से ही वो सारजनिक जगों से दूर रह रहे थे जेटली की घैर मौझूद्गी में प्यूश गोईल वित मंतराले का कामकाज देख रहे थे उधर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी ने जर्मनी के हैंबर्ग में छात्रों और भारतिय समुदाय के लोगों को संभोधित करते वे कहा कि नोटबंदी और GST की वज़ा से देश में लिंचिंग हो रही है राहूल ने का कि नोटबंदी GST की वज़ा से बड़ी संख्या में छोटे कारुबार ठप हो गए जिसकी वज़ा से लिंचिंग की घटनाय हो रही है वज़ा की वज़ा से लिंचिंग रही है and that's what you get to read in the newspapers when you hear about lynchings in India when you hear about attacks on Dalits in India when you hear about attacks on minorities in India that's the reason for it उदर केरल में बाल की तबाही के लिए विजियन सरकार ने तमिलनाडू को जमेदा ठहरा दिया है जी हाँ सुप्रीम कोट में केरल सरकार ने कहा है कि तमिलनाडू सरकार ने मुला पेरियार बांध से अचानक पानी छोड़ा जिससे तबाही आई ये बांध है तो केरल में लेकिन इसका जलस्तर पूरी तरह से तमिलनाडू से उपरेट होता है केरल लमबे वक्त से बांध के डी कमिशन की मांग कर रहा है जिससे सालों से लीक विक्सित किये जा सके उधर केरल में राहत के लिए केंदर सरकार ने UAE की 700 करोल रुपए की मदद को ना कह दिया है जबकि केरल सरकार विदेशी मदद लेने के पक्ष में है आज आवाज अड़ा में हम आपसे पूछ रहे हैं कि का केरल में राहत के लिए विदेशी मदद नहीं लेने का फैसला सही है आप हमारे ट्विटर अंडल सी अन्बिसी अंडल स्कोर आवाज पर जाकर अपनी राय दे सकते हैं जाने वाने पत्रकार कुलदीप नईयर नहीं रहे कल देरात उनका दिल्ली में निधन हो गया देश के पहले प्रधान मंत्री नहरू से लेकर मौजुदा पियम मोदी तक के कामकाज को करीब से देखने और समझने वाले कुलदीप नईयर ने पत्रकारिता की शुरुवात उर्दू प्रेस रिपोर्टर के तौर पर की थी बाद में वो दा स्टेट्स मैन और इंडिन एक्ष्पेस के संपादक भी रहे आपातकाल के दौरान वो जेल भी गए नईयर ब्रिटेन में भारत के उच्चायुक्त बने वो राज सभा सदस से भी रहे कुलदीप नईयर का जन्म सियाल कोर्ट में 1923 में हुआ था दर टीवियस मोडर्स ने आज एक नई बाइक रेडियोन लाँच की है बाइक कम कीमत में बहतर परफॉर्मेंस के साथ माइलेज भी देगी इसमें 110 CC का एंजन है जो 8.4 BHP पावर जनेरेट करता है कमपनी का दावा है कि ये बाइक 79 किलोमेटर की माइलेज देगी जिसमें साइड स्टैंड, एंडिकेटर, USB चार्जर और 18 इंच के ट्यूबलेस टायर है रेडियोन का सीधा मुकाबला हीरो स्प्लेंडर से है